नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों आज हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पर, जहां पर हम दो चीज़ों को कवर करेंगे, एक LEADING INDICATOR और दूसरा LAGGING INDICATOR। याद रखिएगा इसमें हम अभी अंदर नहीं जा रहे हैं, हम सिर्फ इसका एक बेस आपको बताएंगे जिससे कि आपको चीज़ें समझ में आए। तीन जगहों से इसको हम कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो स्टॉक मार्केट से, दूसरा इकोनॉमी से और तीसरा लाइफ से। जी हाँ, लाइफ से भी कनेक्ट करना ज़रूरी होता है क्योंकि मार्केट और लाइफ लगभग लगभग एक जैसी हैं। शुरुआत हम मार्केट से करते हैं। मार्केट में आपको दो तरीके के इंडिकेटर्स मिलते हैं, एक लीडिंग और दूसरा लैगिंग। दोनों का नाम खुद उनके बारे में बात बता रहा है। LEADING INDICATOR वो होता है जो, आ, प्राइस किधर जाएगा उसकी कहानी पहले से ही बताने लगे, ठीक है। मतलब प्राइस ऊपर जाने वाला है वो इंडिकेटर आपको बता देगा भाई साहब यहाँ पर आप बाई कर लीजिए। प्राइस नीचे जाने वाला है वो इंडिकेटर आपको बता देगा आप सेल कर दीजिए, ठीक। ये हो गई LEADING INDICATOR की कहानी। LAGGING INDICATOR की कहानी क्या हो गई, ये आपको बताता है कि भाई साहब अब बाई लोगों ने कर लिया है, प्राइस अब ऊपर जा रहा है, अब आपको बाई कर लेना चाहिए। ये होने के पहले बता देता है LEADING INDICATOR, होने के पहले, मतलब कि अभी प्राइस गिर ही रहा है, ये आपको बता देगा यहाँ तो लोग खरीदते हैं भाई, आपको खरीद लेना चाहिए क्योंकि यहाँ से ये अब उठने के चांसेस बनाएगा। होगा। अगले इंडिकेटर में क्या होता है, LAGGING INDICATOR क्या होता है, गिर गया उठ रहा है, भाई यहाँ पर तो गिरा और लोग खरीदारी चालू कर चुके हैं, आप क्यों देर कर रहे हो, मैंने तो देर कर ही दी है, अब आप उसको पकड़ लीजिए, मतलब अब आप इसको बाई कर लीजिए। दोनों के अपने एडवांटेजेस हैं, हम समझाएंगे वो अपने एडवांटेजेस क्या हैं, लेकिन इकोनॉमी के संबंध में हम जब जाएंगे तो यही चीज़ हो जाती है यहाँ पर भी कि कुछ डेटा लीडिंग होते हैं, कुछ डेटा लैगिंग होते हैं। जैसे कि देश संकट में है, यहाँ पर हम कैसे समझ सकते हैं कि देश संकट में है, तो जॉबलेस क्लेम्स आएंगे, यानी कि लोगों की नौकरी जा रही है, ठीक है, महंगाई बढ़ जा रही है, प्रोडक्ट्स के दाम महंगे होते चले जा रहे हैं, ठीक, जो, अ, मजदूरी लोग करते हैं, जो, अ, ऐसा तबका है जो मजदूरी करके अपना घर चलाता है, उसके पास जो है लोग काम के लिए नहीं जा रहे हैं, मतलब कि इकोनॉमी फेलियर की तरफ है। तो ये LEADING INDICATOR है, मतलब हमको ये बात पहले से ही पता लग रही है कि यार कुछ तो गड़बड़ हो रहा है देश में। LAGGING INDICATOR क्या है, जब कंपनियों के रिजल्ट आते हैं, जब सरकार अपना जीडीपी आंकड़ा पेश करती है, जब देश में महंगाई के आंकड़े आ जाते हैं कि ये इन्फ्लेशन इतने ऊपर, ये इन्फ्लेशन इतने ऊपर, तो आप समझ गए कि ये रियल इकोनॉमी में भी, आ, काम करती है चीज़ कि कुछ बातें हमको पहले से पता चल जाती हैं, कुछ बातें हमें देर से पता चलती हैं। तो जो देर से बातें पता चलें वो लैगिंग हो गई, जो पहले बातें पता चल जाएँ वो लीडिंग हो गई। अब लाइफ में आते हैं। लाइफ में सबसे ज़रूरी है इस चीज़ को समझना, क्योंकि अगर आपने यहाँ पर समझ लिया तो आप मार्केट में कुछ हाँ, झंडे गाड़ो या नहीं, लाइफ में ज़रूर झंडे गाड़ लोगे। क्यों ज़रूरी है लाइफ में इसको समझना? केवल इसलिए भाई कि जब ज़िंदगी ही नहीं रहेगी तो भाड़ में गई इकोनॉमी, भाड़ में गया मार्केट, समझ रहे हैं ना। मतलब अपनी ज़िंदगी सबसे पहले संभालनी हमारी जिम्मेदारी है। अब लाइफ में लीडिंग और लैगिंग का आ, सिंपल सा क्राइटेरिया मैं ऐसे लोगों को समझाता हूँ कि आप सीधे जब डॉक्टर के पास जाते हो तो अगर वो अच्छा डॉक्टर है तो वो आपको हमेशा बताएगा कि precaution is better than cure, ठीक बताता है ना। तो आपकी ज़िंदगी में LEADING INDICATORS क्या हैं? आप कोई बुरा मत मानिएगा मैं जो कह रहा हूँ। आपका पेट भारी होने लगा, भारी मतलब वो गलत मत समझिएगा, मतलब आप मोटे होने लगे, ठीक है, कमर चौड़ी होने लगी, समझ रहे हैं। कुल मिलाकर मैं ये कहना चाहता हूँ आपका वजन बढ़ने लगा, ठीक, आप थोड़ी देर भागते हो सांसें फूलने लगी, सर से बाल गायब हो रहे हैं। कोई दिल पे मत लीजिएगा किसी चीज़ को, हर चीज़ का अपना टाइम है, लेकिन अगर वो समय से पहले होने लगे तो आपको पता चल जाना चाहिए ये LEADING INDICATORS हैं, ये हमें तकलीफ दे रहे हैं, समझ रहे हैं ना। मतलब ऐसे धीरे धीरे करके आपको थोड़ी थोड़ी जो शरीर है वो संभावनाएं देने लगेगी। जो युवा लोग हैं अठारह उन्नीस बीस साल के, उनके चेहरे पे पिंपल्स आ रहे हैं अजीब तरीके से, स्किन रैशेस हो रहे हैं। मैं कोई मेडिकल एक्सपर्ट नहीं हूँ, आपको सिर्फ बता रहा हूँ ये LEADING INDICATORS हैं आपकी लाइफ से संबंधित। आप थोड़ा सा भागते हो तो दिल का ख्याल कम रखते हो, अगर सांसें फूलने लग रही हैं तो। हर छोटी बात पे चिड़चिड़ापन हो जा रहा है मेरी तरह बिल्कुल, कि बताओ लोग आपकी बात क्यों नहीं मान रहे हैं। मुझे भी इतनी फ्रस्ट्रेशन हो जाती है कभी कभी, बता यार मैं इतनी अच्छी बात बता रहा हूँ, भले मुझे खुद अपने तरफ से लगता हो, तो लोग मानते क्यों नहीं हैं? लोग उनको क्यों जाकर देखते हैं जिनके लाखों में सब्सक्राइबर्स हैं और वो एकदम दो कौड़ी की घटिया बात बता रहे हैं, बता रहे हैं एक रुपये चवन्नी छाप शेयर्स के बारे में बात कर रहे हैं, उनको लोग हज़ारों लाखों में देख रहे हैं। खैर ये फ्रस्ट्रेशन वाली बात बहुत लोगों के साथ होती होगी, लेकिन LEADING INDICATORS हैं ये, वो हमको पहले से हमारी ज़िंदगी के बारे में बता रहे हैं कि you are on wrong track. Lagging indicators क्या हैं? भाई हो गई बीमारी, आ गया, बता दिया कि भाई साहब कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, भाई साहब शुगर हो गई, भाई साहब बीपी हो गया, भाई साहब ये हो गया, कुछ भी, मतलब मैं किसी बेकार बीमारी का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन वो LAGGING INDICATOR है। अब आप वहाँ पर क्या कर सकते हो, उसका क्योर दवा खा के कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आप प्रिकॉशन उठा करके क्योर कर सकते थे ना। तो LEADING INDICATORS की अपनी अलग खूबी है, LAGGING INDICATORS की अपनी अलग खूबी है मार्केट में। रियल लाइफ में जो LEADING INDICATOR है आपको सिर्फ उस पर रिलाई करना चाहिए। मोस्ट ऑफ द केसेस में आप बहुत, मतलब बहुत लोगों से आगे हो जाओगे। मैं खुद से कह रहा हूँ कि 95% लोग are careless about their health, वो नहीं जानते वो क्या कर रहे हैं अपनी लाइफ के साथ, अपने हेल्थ के साथ। वो आप, हो सकता है कि आपकी मजबूरी हो बड़े शहर में रहना, जहाँ पर आपकी इतनी बड़ी मजबूरी है कि आप लोगों का धुआं सूंघ रहे हो, मतलब कितना भयंकर लोग पोल्यूशन करते हैं अपनी गाड़ियों से, अपनी फैक्ट्रीज से।
लेकिन वीकेंड पे, पंद्रह दिन पे, महीने पे अगर आपके पास कहीं विलेज एरिया का टच होता है, आप वहाँ अपने बच्चों को लेकर जा सकते हो। ज़रूरी नहीं किसी बड़े शहर में बड़ी जगह जाओ उनको घुमाने, वहाँ पर ले जाओगे ना उनकी बॉडी थैंक यू बोलेगी और इनडायरेक्टली आपको ही फ़ायदा होने वाला है। आपके मेडिकल एक्सपेंसेस कम होंगे अगर आप रियल लाइफ में LEADING INDICATOR पे भरोसा करोगे तो। LAGGING INDICATOR रियल लाइफ में बिल्कुल यूजलेस है, लेकिन मार्केट में LAGGING INDICATOR इसलिए बहुत अच्छा है क्योंकि ये आपको होने के बाद चीज़ें बताता है और इसके फेलियर के चांसेस इससे कम हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर कमाई के चांसेस इससे कम हो जाते हैं। मतलब मैं कहना क्या चाहता हूँ, बहुत ध्यान से समझिएगा। जो LEADING INDICATOR है वो कोई स्टॉक सौ रुपये पे आ गया, वो बता देगा भैया सौ रुपये पे तो लोग खरीद लेते हैं, अब आप खरीद लीजिए। यहाँ पर हम कहेंगे नहीं नहीं हम कंफर्म होना चाहते हैं, और अगर ये सौ से रिवर्स कर गया और ये 110 पहुंच गया और 105 पे हमारा LAGGING INDICATOR बताया भाई अब यहाँ लोग खरीदना आप खरीदो, हम पाँच रुपये कमा सकते हैं 105 से 110 जाने के लिए। लेकिन अगर हम 100 पे खरीदे होते हम दस रुपये कमा लेते। लेकिन LEADING INDICATOR की दिक्कत क्या है कि वो 100 पे हमको बता तो देगा, लेकिन उसके पास सिर्फ एक वैलिड लॉजिक है कि लोग यहाँ खरीदना चालू कर देते हैं, वो ये नहीं जानता कि लोग यहाँ खरीदना चालू कर दिए हैं। समझ रहे हैं? इन इन INDICATORS की हम बात आगे करेंगे कौन कौन से क्या होते हैं, लेकिन अभी आप इतना समझिए। तो यहाँ पर अगर ये नीचे चला गया, 100 से 95 हो गया, तो हमारे पास फेलियर के चांसेस बढ़ जाएंगे। लेकिन फिर भी यहाँ पर LEADING INDICATOR हमको बेटर प्राइजेस दिलाता है। ये बिल्कुल उसी तरीके से है जिस तरीके से LEADING INDICATOR हमारी रियल लाइफ में जो है हमारे पैसे को सेव करता है, वही चीज़ यहाँ पर है। ये भी आपके पैसे को सेव करेगा। यहाँ पर अगर आपके पास प्रॉपर स्टॉप लॉस स्ट्रैटेजी है तो आप हर केस में LAGGING INDICATOR से बेटर परफॉर्मेंस दे सकते हो। जो लोग नए हैं बाजार में उनको LEADING INDICATOR पे भरोसा इसलिए करना चाहिए क्योंकि वहाँ पर एक्सपर्टीज़ की जो है वो बहुत कम ज़रूरत होती है। ठीक, LAGGING INDICATORS आप धीरे धीरे हाँ जब आगे प्रोग्रेस करो तो आपको यूज करने की अनुमति मैं दे सकता हूँ या आप खुद को दे सकते हो। इकोनॉमी के संबंध संबंध में आपको LAGGING INDICATOR सिर्फ रिजल्ट दिखाता है कि जैसे आपका बेटा, ठीक, आपका बेटा स्कूल बंक कर रहा है, कोई लोग बुरा मत मानना अगर आप बेटे हो, ठीक, कह रहा है स्कूल नहीं जाना है, टीचर बड़े ख़राब हैं, मारते हैं पीटते हैं, मेरे दोस्त अच्छे नहीं हैं, वो लड़की मुझे मार दी, वो मेरा टिफ़िन खा गया, ऐसा ऐसा। ये आपके लिए LEADING INDICATOR है, उसका रिजल्ट आने वाला है ख़राब, ये आप समझ लीजिए। और LAGGING INDICATOR क्या है, आ गया रिजल्ट, पप्पू पास तो हो गया लेकिन बस जस्ट पास हुआ है, क्योंकि आजकल कौन सा पप्पू फेल ही होता है, समझ रहे हैं। जिनके बच्चे का नाम पप्पू हो दिल पे नहीं लेंगे, नहीं तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमारे लड़के को तुमने बोला फेल हो गया, वो अस्सी परसेंट नंबर ला के लाया है, एकदम हम लड्डू उड्डू बांटे हैं आज ही, ये मत कहना भाई। तो मैंने आपको समझाया ना, आई होप समझ गए आप लीडिंग और लैगिंग में अंतर क्या है। मार्केट, इकोनॉमी, लाइफ हर जगह है, आपकी रिलेशनशिप्स में भी LEADING INDICATOR LAGGING INDICATORS होते हैं, वो आप खुद समझोगे। ठीक, आप दूसरे से बोले जरा अपना फ़ोन दिखाना, मिल गया आपको LEADING INDICATOR मिल गया। लैगिंग LAGGING INDICATOR क्या है? <laughs> आज आपने उनको बोला था फ़ोन दिखाना, एक महीने बाद उनके पास नया फ़ोन ही आ गया। वाह, ये है LAGGING INDICATOR. खैर इस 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 चीज़ को लेकर कोई दिल पे बात नहीं लेगा। ये बातें मैंने किसी की भावनाओं को आहत करने के लिए नहीं बोला है। सबको अपनी प्राइवेसी करना, प्राइवेसी रखने का हक है। आप किसी फ़ोन वोन न मांगा कीजिए, नहीं तो लैगिंग वाली बात आने की कहानी नहीं बचेगी, लीडिंग पे ही सारी कहानी ख़त्म हो जाएगी। समझ रहे हैं? ज़िंदगी जियो बिंदास चौड़े से, किसी डर के नहीं, ठीक? खुद के लिए रिसर्च करो, खुद के समाज के लिए रिसर्च करो, आगे बढ़ो। हम वीडियो यहाँ पर ख़त्म कर रहे हैं। आपको बस इतना बताना चाहेंगे कि कुछ INDICATORS आपको बताते हैं कि ये लेवल इतना आ गया है, अब आपको यहाँ पर बाई करना चाहिए, वो हो गए LEADING INDICATORS। कुछ बताते हैं INDICATORS कि यहाँ पर जैसे कि मूविंग एवरेजेस जो हैं, जब आप उनका क्रॉसओवर यूज करते हो तो वो LAGGING INDICATOR हैं, लेकिन उपयोग बहुत बढ़िया है। आरएसआई LEADING INDICATOR है, वो पहले ही आपको बता देता है। डिपेंड इस पर भी करता है कि आप उस INDICATOR को किस तरीके से यूज कर रहे हो। हम इस पर अच्छे से चर्चा करेंगे, चाय पे नहीं, लेकिन अभी नहीं। अब आपका काम है थोड़ी सी रिसर्च कीजिएगा, जो चीज़ ना समझ में आए वो कमेंट करके पूछिएगा, क्योंकि ऐसी बातें सीखने का मन किसी का करता नहीं है। सब बस एक कोई सर दस रुपये वाला स्टॉक बता दीजिए, कोई सर पाँच रुपये वाला स्टॉक बता दीजिए। हाँ भाई, ऐसे लोगों को सवाल आते हैं, दो रुपये वाला स्टॉक बता दीजिए। मुझे नहीं पता कि क्या कहें, सस्ता स्टॉक बताइए सर, सस्ता, आप बहुत महंगा स्टॉक बताते हैं। सस्ता महंगा किस तरीके से होता है पहले वो मुझे बताना चाहिए। बताया हूँ, जाकर वीडियो देख लेना। LEADING LAGGING INDICATORS के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको मिल गई। अब जाकर मेरी पिवट पॉइंट वाली वीडियो देख लेना और देखना कि वो आपको क्या बताता है। वो आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बताता है। हमारी एक वीडियो है मैकडी पर, वो देख लेना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन दोनों को देख कर रखिएगा, हम कोशिश करेंगे इस पर बहुत जल्द वीडियो लेकर आएँ। LEADING LAGGING INDICATOR आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करें। इस वीडियो का माहौल थोड़ा सा मजाकिया टाइप का था, तो कोई बात अगर बुरी लगी हो तो आपसे माफ़ी चाहते हैं। दूसरी चीज़, अगर कहीं मिस स्पेलिंग हो गई हो या फिर कोई चीज़ इधर उधर फिसल गई हो तो उसके लिए भी माफ़ी चाहते हैं। बाकी बहुत ही जल्द हम आपके लिए हाजिर करेंगे इस वीडियो का फुल एनालिसिस, जहां पर आपको बताएंगे स्टॉक मार्केट में LEADING LAGGING INDICATOR से आप पैसे कैसे कमा सकते हो। हम थोड़े-थोड़े पैसे कमाते हैं, हम राजा बनने वाली का सपने नहीं दिखाते, ना खुद देख पाते हैं ना दूसरों को दिखा सकते हैं, लेकिन कमाना जरूर चालू करेंगे। जल्दी वीडियो आएगी। अभी के लिए इतना है। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। नमस्कार।